दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से बैंक ऑफ बड़ौदा में नेट बैंकिंग आप कैसे रजिस्टर कर पाएंगे बिना बैंक जाए हुए। और सबसे पहले हम आपको बता दें दोस्तों कि अगर आपके पास कोई भी डेबिट कार्ड नहीं है या एटीएम कार्ड नहीं है और फिर भी अगर आप चाहते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा में नेट बैंकिंग रजिस्टर्ड करना, तो आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
बैंक ऑफ बड़ौदा में नेट बैंकिंग रजिस्टर्ड करने के लिए अपने मोबाइल में या लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना होगा bank of baroda net banking. इसके बाद यहाँ पे आपको जो भी फर्स्ट में वेबसाइट देखने को मिल रहा है bank of Baroda dot in, simple यहाँ पे आपको कर देना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिटेलर यूजर लॉगिन, यहाँ से भी आप लॉगिन डायरेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम करेंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको सबसे पहले यूजर आईडी आपका जो भी होगा यहाँ पे आपको डाल देना होगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले तो यूजर आईडी यहाँ पे आपको डालना होगा। इसके बाद नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब देखिए दोस्तों मेन चीज़ हम आपको बताते हैं, अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं होगा तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो यूजर आईडी डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे आना है और नीचे आने के बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा सेट पासवर्ड फॉरगेट पासवर्ड, इस पर आपको करना होगा क्लिक। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है यानी एटीएम कार्ड है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा online registration using debit card, इस पर आपको सिंपल कर देना होगा क्लिक। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको यूज़र आईडी डालना होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको सेट पासवर्ड पर करना होगा क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपके पास यहाँ पे नया पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोनों ऑप्शन कौन सा है हम आपको बता रहे हैं। देखिए अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है यानी एटीएम कार्ड नहीं है तो यहाँ पे आपको ऊपर में देखने को मिलेगा email ID, mobile number, OTP. इस पर आपको सिंपल करना होता है क्लिक, यानी कि आपके मोबाइल में और ईमेल आईडी पर ओटीपी के जरिए से आप बहुत आसानी से रीसेट अपना पासवर्ड कर सकते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूजिंग डेबिट कार्ड पर सिंपल कर देना होता है क्लिक। तो चलिए फर्स्ट वाला हम ऑप्शन करेंगे, इसके बाद करेंगे कंटिन्यू। कंटिन्यू पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यूजर आईडी आपका जो भी होगा डालना होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे में आपको मोबाइल नंबर डाल के आपको करना होगा कंटिन्यू पर क्लिक। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आप जो भी मोबाइल नंबर और यहाँ पे ईमेल आईडी आप डाल थे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उस ईमेल आईडी पर और उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी एक एक गया होगा। आपको यहाँ पे दोनों ओटीपी डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे आपके सामने तीन प्रकार का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप किस तरीके से अपना पासवर्ड को रीसेट करना चाहते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे साइन इन पासवर्ड आप सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांजेक्शन पासवर्ड का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है।
दोस्तों आपको reset sign on and transaction password पर क्लिक करना है।
तो चलिए हमें तो साइन इन पासवर्ड अभी हमें सेट करना है, तो यहाँ पे आपको ऊपर में फर्स्ट में देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे हम कर देंगे कंटिन्यू पर क्लिक। जैसे ही हम कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो भी हम हम अपना पासवर्ड रखना चाहते हैं हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। एक बात हम आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों, आपको पासवर्ड जो है स्पेशल आपको हार्ड रखना है, जैसे कि डिस्प्ले पे आपको एग्जाम्पल के लिए आपको देखने को मिल रहा है। और आपका पासवर्ड जो है आठ से लेकर सोलह के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पर आपका फर्स्ट वाला जो पासवर्ड होगा, फर्स्ट वाला में पासवर्ड में आप बड़ा वाला पासवर्ड रखिएगा, अल्फ़ाबेट। इसके बाद आपको नंबरिंग डालना है, इसके बाद आपको स्पेशल कैरेक्टर डालना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पासवर्ड जो है चेंजेस सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पे हम लॉगिन पेज पर कर देंगे क्लिक। अब हमें फिर से यहाँ पे हमें यूज़र आईडी हमें डालना होगा। इसके बाद लॉगिन पर करेंगे क्लिक। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले यूज़र आईडी डाल के लॉगिन पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। देखिए यहाँ पे अपने जो भी यहाँ पे हम अपना पासवर्ड सेट किए थे, यहाँ पे आपको पासवर्ड को सेट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा। कैप्चा आपको वैसे ही सेम यहाँ पे फिल करना है। अगर आपको कैप्चा देखने को नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे एरो का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रिफ्रेश आपका कैप्चा हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे ही अपना पासवर्ड को डाल के इसके बाद कैप्चा डाल के लॉगिन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सिंपल यहाँ पे आपको कर देना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको सबसे पहले तो ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पर्सनल मैसेज। अगर आप यहाँ पे जो भी अपना डिस्प्ले पे नाम वगैरह जो भी आपको यहाँ पे शो कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको डाल देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको जितना भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है ये बाकी सारा क्वेश्चन आपको यहाँ पे टिक मार ऑन कर देना है। इसके बाद उसका आंसर जो है आपको यहाँ पे दे देना होगा। कम से कम आपको पाँच पाँच जो क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे दे देना होगा। इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे सबसे नीचे में देखने को मिलेगा ट्रांजेक्शन।
अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको नीचे में देखने को मिलेगा एग्जिस्टिंग साइन इन पासवर्ड। आपका जो भी साइन इन पासवर्ड आप यहाँ पे बनाए थे यहाँ पे वो डालना होगा। इसके बाद नीचे में आप देख सकते हैं आप यहाँ पे जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं आपको यहाँ पे सेट करना है। इसके नीचे आप देख सकते हैं आपको कंफर्म वही डालना होगा। इसके बाद ट्रांजेक्शन पासवर्ड आपने जो भी बनाए थे आपको डालना होगा।
होगा। इसके बाद आपको रजिस्टर पर कर देना होगा क्लिक। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पे पासवर्ड था यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है, हमारा लॉगिन पासवर्ड भी सक्सेसफुल हो चुका है। और यहाँ पे आपको नीचे में एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा, your request है बीन सबमिटेड सक्सेसफुल। दोनों हमारा जो है लॉगिन यहाँ पे पासवर्ड हमारा सेट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से बहुत आसानी से आप यहाँ पे अपना बैंक ऑफ बड़ौदा में नेट बैंकिंग रजिस्टर्ड कर पाएंगे। यहाँ पे एक बात हम आपको और बता देना चाहते हैं, अगर आपको कोई भी परेशानी आ रही होगी नेट बैंकिंग रजिस्टर्ड करते समय में तो नीचे आप comment कर सकते हैं। इस तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलते हैं किसी और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।